अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखनी के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आड़ अभी आड़ सद्दू बेना गर्भा में तू बहुत सुन्दर लग रही थी है परवाग आपको किसने मता है कि मुझे साथगरों का गर्भा आता है तेरी छोटी बहन मुंगी है ना उसने पताया है परवाग गर्भा करते वक्त मैंने परिवर वालों के आखों में अलासी चम्मक देखी माया वंख्षी परिवार की बहु भी साथ घरे का गर्भा किया करती थी मेरी सुबदरा तुझे देखकर सबको सुबदरा याद आगी मेरी साथ घरे का गर्भा किया करती थी अगर यह बात मुझे पता होती न तो मैं साथ घरे का गर्भा कभी नहीं करती क्यों कि जिस चीज से मालिक दूर जाना चाहते मैं नहीं चाहती कि वार बार सामने आए मैंने माल dram के मण में माल के लिए जो प्यार देखा है उसे कोई दूर नहीं कर सकता एसा एक ते दिन अहीं गया हो जो मालिक में माल को याद देखिया हो उसे बहुत प्रॉल लग रहा है कि मुझसे ये भूल अंजाने में होई पर आपमें चानबुशकर मुझसे भूल करवाई बाग क्यों? और मेरी खुशी इसी में है कि मेरी सुगद्रा और धरमराज साथ में रहे मेरी संतु के रूप में ज़रूरी नहीं है बाद इसमें आपको खुशी मिले उसमें मालिक भी खुश हो मालिक रोते पर सब के सामने अपने आज से चुपाते और मैं चानती हूँ कि मैं मालिक का स्थान कभी नहीं ले सकते और मैं चाहती हूँ कि तेरे और धरबराज के बीच में है कुछ नहीं होगा आम दोनों के बीचवा क्योंकि मैं माली के लाइक हो ही नहीं मैंने माली को कभी कोई खुशी दी ही नहीं और मैंने चाहती कि मेरे चाहने से पहले मैंसा कोई काम करूँ जिसे माली को दुख पहुचे कि माम बाइ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ कि मेरी सुपने इस घर में रहे और तरह मुराद के संदू के बीच की एदूया तूर हो जाए अब कोई आइडिया है नानी कल तो साथ घड़े के गरबे में हमने डाट को संदू के बारे में एसास कराने की बहुत कोशिश की पर कुछ फाइदा हुआ ही नहीं कद्दू माना कि हमें कोई फाइदा नहीं हुआ और ना ही हम कामियाब हो लेकिन फिर भी कम से कम शुरुआत तो हुई ये सब दो ठीक है शचांग पर इतने से काफी नहीं है हमें कुछ और करना होगा जिससे डाट खुद संदू को इस घर से जाने से मना करते हैं हेलो हितेन दरमराज जी हैं क्या वो अपने कमरे में उपर हो गया बात क्या वकील साब आक्चुली कल कोट की तारीख है उनके डिवोर्स के मामले में इसे लिए उन्हें और मिसेस महियाब अन्शी को कोट आना पड़ेगा डिवोर्स के पेपर्स पे सिगनेचर करने के लिए पर उनके तो नमरात्री में नौ दिन उपास रहते हैं और कल तो अश्टन मुझे नहीं लगता के पपा कल आप आईंगे अरे हां दरमराज ने कहा था तारीक आगे ले लो तो क्या वो कल के डेट को एक्स्टेंड करना चाहते हैं जी जी वकील साब लेकिन आगे तो दिशरा है दिवाली है और ऐसे में दिवाली से पहले डेट का मिलना बहुत मुश्किल होगा तो हमें कहां जल्दी है मेरे कहने का मतलब यह है कि कल तो मुमकी है नहीं कल तो गामे हवन है हम सब वहां जाएंगे और दरमराज भी वहां काम में होगा ना एक काम पर रहना दिवाली के बादी यह तारीक लेलर है ठीक है मैं कोशिश करता हू लेकिन यह बात आप उन्हें बता भी जए है हाँ हाँ जुरूर जुरूर जयासर कृष्णी जयासर कृष्णी क्या टाइमिंग है नानी मान गए हाँ नानी आज तो आपने संभा लिया पर अब दरमराज को यह तारीक के बारे में बताएगा पॉन मैं वापा से बात करना है मानिक आपके लिए फल और साबूद आने के किजड़ी हाँ रख भूक लगी है पुरा ना माने तो आपसे एक बात को आगर बोलने यह प्रसाद आपको मेरे आज से काना है ऐसा बाने का था अगर आप कहे तो बाने बोला क्यासा जी आतो चल फिर पड़ा पड़कर चल अच्छा समय है लोहा गरम है कर लो चोट जाए जाए जाने अच्छा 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 मुह बची आओ जो पपा अलने वे शूज़ पपा वह वकील साब आय थे यह अच्छा आप दोनों की डाइवोर्स की डेट है न तो आप दोनों को कोट जाना है अच्छा आप अच्छा उ। कर दो आश्टमी यह नहीं कर वे अवन है पपा आप फिक्रमत कीजिए मैंने डेट एक्स्टेंड कर वाली है एक्स्टेंड एक्स्टेंड लेसू तारीक आगे बढ़ वाली है हुआ भले भले इसे भी अवाने तुन नहीं जा सकता थे निशान अच्छा लगा है हितने तुन्हें देखा श्रां तरहम्राजे कहा कि तुन्हें अच्छा किया जरम्राज भी चाहता है कि संतु यहां ज्यादा रहे है वे चल ले बबाबा मरू मोड़ू सो जो एचे जम्वा देना भूख लगिये हाँ पापा तम्में जमीलो कि दिवाली के आगे के डेट लेली है मैं आवां दो ने चल आप अज लाए अज अज पर आप अज आए आए ती वाली तक का हमें समय मिलके है अच्छा समय मिला है कुछ ने कुछ रास्ता डूल लेगे लाए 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 मालिक दूत लाए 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 तूने भी उपास रखा इन्हे कुछ खाया पिया के नहीं नहीं मालिक पहले मैं स्थूति करूंगी फेरी कुछ खाऊंगी खाये ले जाओ ए मॉलिक जी पपा जरा नीची आओ नहीं आवियो पपा लाए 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 बेस बेस मिला जी पपा मिला मैं उससे साहे था की उसने तेरी जी पपा की उसने मेरी साहे था बोलने को तो बार वटिया है पनाजमी बहुत बला है यह भी कला होती है नहीं मुटी बिन सबका मन जीतके अपने प्रशंसा करवाने के मैं तो पहली बार मिलाते ने उससे तो समझ जया था कि बहुत खरो माना सथ है पपा वो अच्छा दमी नहीं है दोके बादेबाद शूद हो कि हम दगाबाद उसने क्या किया देरे सान नहीं पपा वो भरवटिया है ना डाकू कहां किसके सगे होते है अरे फरक होता है डाकू अने बारवटिये में डाकू अपने आनंद के लिए लूटता है ने बारवटिया दूसरों की साहता के लिए समझो हमारी बाद अने जहां तक मेरा अनुमाने कांजी वागेला ने हमारे साथ कभी बूरा तो किया नहीं कभी किया के मोटी बेन नहीं तो बची अने तुमारी बाद संबड किसी के अतीत को ध्यान में रखके उसके वर्तमान पर अविश्वास करना बरोबर नहीं है यह तिरी बहुत बड़ी भूल है अन्जो उसको काम अच्छा आता है उन्हें हमको अच्छे काम की प्रशंसा करनी चाहिए यह पची हमारा सगा संबदनी तो है नहीं काम पे ध्यान दे बाकी भूल जा जी पपा अले सांबड कली इते ने आर्थी कीती नहीं आज तू कर जे अले सांबड तो के माट लो उखड़े लोचे तो के माट लो उखड़े लोचे बरोबरे नहीं कुछ समस्या होए तो बोल नहीं पापा वो बस काम की टेंचिन थी और कुछ नहीं आता अब ये बाद बढ़ती ही जा रहे है पिनमा के ये बाद ज्यादा दे तक शिपी नहीं रहे है आता कि अज़व इनका जब का छोकर है सब आर्ती के लिए राह देख रहे हैं बजू नीचे नी आया ये मॉलेक चालने ये जरा जोने मोटी बेन हाँ मैने चमपा कली को भेजा है क्या हुआ बेन भा मॉलेक भाई अपने कमरे में नहीं ये कमरे में नहींड लेशू तो पसी गयो क्या ये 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 आप वर प्रतीक्षानी कर सकते चल्ड तू कर आरती चल्ड आवा मोटी वर ये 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 जे बलानी आप लोग भी सब प्रसाले लेजिए प्रसाल गाओजए भ्रसाल काओगे प्रसाल गाओज़न कि दो क्यों दिया जवाब दो मुझे क्यों दिया दो कमेरी फुई को कि बोलो कांजी क्यों कि अखिलवार मेरी फुई के साथ अच्छा क्या जानते तुम मेरी और उसकी जिंदगी के बारे में सब कुछ सब कुछ जानता हूं यह कि तुमने मेरी फुई से शादी की थी और यह भी खिलवार किया तुमने मेरी फुई के सिंदगी के साथ अगर ये बात तो मैं तुम्हारी फुई से पता चलिए तो फिर वो जूट है और जो भी तुम्हारी फुई मेरे बारे में तुम्हे पता है वो गलत है वो गलत है मैरा खुद अपनी आखों से देखिये तुम दोनों की शादी की तस्वीर वो गलत है पर उसके अधार पर तुम्हारी फुई ने जो मेरे बारे में तुम्हें बताया है वो गलत है सस तो ये है कि मैंने तुम्हारी फुई से बहुत प्यान कि सचे दिल से प्यार किया लेकिन मैं ये भूल गया था कि वो एक अमीर बाप की बेटी है उसके पास दिल नहीं है सुवजार की बेटी थी नहीं अपने बाप के कहने पर उसने मुझे पुलिस वाले से पकड़ा थी सस तो ये है कि अगर तुम्हारी फूई ने मुझे बीच रासे में नहीं छोड़ा होता तो आज मेरा परिवार होता मेरा बच्चा मेरे साथ होता तुम्हारी फूई के एक गलत हरकत के कारण में अपना बेटा कावा बैढ़ा हो आज जान के ओ ये है सच बेटा? हाँ बेटा जिसके लिए मैंने ते इंतजार किया जेल में साड़ा मैं और में बारा है तो पता चला कि वो अब इस दुनिया में नहीं रहा हमारा रिष्टे का आदा सच तुम्हारी फूई तुम्हारी फूई तुम्हारी बताया होगा मलेक मैं तुम्हारी फूई ने तुमको ये नहीं बताया कि मेरा और उसका एक बच्चा गी था यही तकलीपे नहीं बीडी में कभी किसी चीज का भान नहीं रहता अब भगवान जाने क्या गयों शुक्रो ए मैंने तिरे को बोला था ने क्या सांच की आर्थी तिरे हाथों से होनी है कहा गया था चाम खंपाडिया क्या था मुझे पता चला पपा की कांजी से बहूत बड़ी भूल हुई थी उसी का जवाब बांगने गया था कि जब बहां गया था तो पता चला कल्टी कांजी की नहीं किसी और की थी पपा बोल थीने नहीं थीने जबाद है सारू लागे हो क्या हुए तु सुन के नहीं पंड समझ के निन्ने ले रहा है अपनी जिम्मेवारी उठा रहा है पंदिकरा ये भी तिरी जिम्मेवारी है न नवरात्री वरस में एक वार आती है आज सांच की आर्ती करनी थी मैं तुझे सारी पापा मैं कल आर्ती पक्के से करूँ मैं ठीक से जा आत्मू दो के खाना का ले जी पाप मैं खाना पर उसके आती हूँ ने भोग देना उसको भोग देना उसको भोग ले संबड सोकरी कल आठा में और दरंपूर में हवन है घर के सब लोग जाएंगे तुझे रहा बाग का द्यान रखना हो जी जवाब मांगने कहा था लेकिन जवाब में पूरा सच उसका जी ने बताया मुझे सच बताने का दावा करने के बावजूद आपने मुझे कभी पूरा सच नहीं बताया कैसा सच आपकी और कांजी की संतान का सच भूई कि अज़ आपकी और का दावाब में पूरा सच भूई कैसा सच भूई आपकी और का दावाब में अज़ आपकी और का दावाब में पूरा सच भूई झाल झाल